हेलो एवरीवन, आज के क्लास में हम लोग शुरू करेंगे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई से रिलेटेड एक अगले टॉपिक को, जिसमें हम डिस्कस करेंगे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं। यानी कि आज का टॉपिक है हमारा factors affecting price elasticity of supply. So आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि उन फैक्टर्स के बारे में, वैसे कौन-कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं जो किसी भी प्रोडक्ट के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करेंगे, और वो फैक्टर्स पहली बात कौन-कौन होंगे और किस तरह से वो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करेंगे, हम इन बातों को आज देखेंगे। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई से रिलेटेड हम लोगों ने अब तक दो टॉपिक कंप्लीट कर लिया है, जिसमें पहला प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का मीनिंग हम लोगों ने जाना, क्या मतलब है, और दूसरे में हम लोगों ने बात कर लिया है कि प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को मेज़र करने के कितने तरीके होते हैं, और दो तरीकों को हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस भी किया है, जिनमें से पहला था परसेंटेज मेथड, जिसको हम प्रोपोर्शनेट मेथड के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा था जियोमेट्रिक मेथड, जिसको हम पॉइंट मेथड के नाम से भी जानते हैं। और इन दोनों मेथड को हम लोगों ने अपने लास्ट वीडियो तक कंप्लीट कर लिया है। आज के क्लास में हम वैसे फैक्टर्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो किसी भी प्रोडक्ट के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को प्रभावित करते हैं। जैसा कि हम लोगों ने देखा कि इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई जो है ये क्या बतलाता है, ये रिस्पॉन्सिवनेस को बतलाता है किसी भी प्रोडक्ट की क्वांटिटी किस तरह से किस रेट से बदलेगी जब उस प्रोडक्ट की कीमत में चेंज होगा और उसके सप्लाई में होने वाले चेंज को हम इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई में मेज़र करते हैं। सो बेसिकली इस रिस्पॉन्सिवनेस को अफेक्ट करने वाले कौन-कौन से फैक्टर्स हो सकते हैं, हम इनकी चर्चा आज करने वाले हैं। तो पहले हम कुछ फैक्टर्स को देख लेते हैं कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करेंगे, और फिर हम वन बाय वन करके इन फैक्टर्स के बारे में जानेंगे कि ये किस तरह से अफेक्ट करेंगे। पहले तो कौन करेंगे, फिर बात करेंगे कि भाई कैसे अफेक्ट करते हैं। तो जो सबसे पहला फैक्टर होगा जो किसी भी प्रोडक्ट की इलास्टिसिटी को प्रभावित करेगा, उसमें से हम ले सकते हैं पहले प्रोडक्ट के तौर पे, पहले फैक्टर के तौर पे nature of input used. Nature of input used मतलब इनपुट जिससे आउटपुट बनता है। तो जो इनपुट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं उस इनपुट का क्या नेचर है, ये बात निर्भर करता है या ये बात जो है ये प्रभावित करता है कि उस वस्तु की इलास्टिसिटी क्या होगी। जब उस वस्तु की कीमत में परिवर्तन होगा और उसकी वजह से उसकी क्वांटिटी परिवर्तित होगी तो कैसे होगी, ये नेचर ऑफ इनपुट यूज्ड पर डिपेंड करता है। कैसे करता है इसको अभी हम लोग आगे जानेंगे। फिलहाल हम चलते हैं हमारे दूसरे फैक्टर पर, और दूसरे फैक्टर के तौर पर हम ले सकते हैं नेचर ऑफ द कमोडिटी। जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनका नेचर भी इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करता है। अगला फैक्टर के तौर पर हम लेंगे टाइम फैक्टर, टाइम पीरियड या टाइम फैक्टर आप बोल सकते हो, वो भी अफेक्ट करता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। Then next factor के तौर पर हम बात करेंगे risk taking by the entrepreneur. जो एंटरप्रेन्योर है वो रिस्क लेना चाहते हैं नहीं लेना चाहते हैं, इस बात पर निर्भर करेगा कि प्रोडक्ट की इलास्टिसिटी क्या होगी। उसी तरह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी प्रभावित करता है किसी भी वस्तु की क्वांटिटी के रिस्पॉन्सिवनेस को जब उस वस्तु की कीमत में परिवर्तन होता है। Then next factor के तौर पे हम लेंगे स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो तकनीक की अवस्था इंडस्ट्री में यूज़ की जाएगी फॉर द प्रोडक्शन प्रोसेस, वो भी अफेक्ट करेगा प्रोडक्ट के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। एंड द नेक्स्ट और the last factor is natural constraints. देखिए जो नेचुरल फैक्टर्स हैं या आप कह सकते हैं कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, ये भी अफेक्ट करते हैं इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। देखो कैसे वाला जो क्वेश्चन आ रहा है दिमाग में उसको अभी दो मिनट के लिए रोको, क्योंकि अभी हम वन बाय वन करके इनको इस अगला जो हम डिस्कशन करेंगे वो यही करेंगे कि कैसे ये फैक्टर्स जो हैं वो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करते हैं। फिलहाल हमको कुछ फैक्टर्स मिल गए हैं, ये कुछ फैक्टर्स हैं जो इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करते हैं, पॉजिटिवली भी नेगेटिवली भी। अब कैसे करते हैं ये काम, तो हम देखें। सबसे पहला हम शुरुआत करेंगे Nature of input used. Nature of input से हम शुरुआत करेंगे कि ये भाई कैसे अफेक्ट करता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। सो, जो नेचर है, पहला फैक्टर हमने लिया है नेचर ऑफ इनपुट यूज्ड। अब देखिए, जो गुड्स एंड सर्विसेज बनाए जाते हैं उसको बनाने में जितने भी तमाम प्रकार के, जितने भी वैरायटी के इनपुट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये सारे इनपुट्स हैं। इनका जो नेचर है कि ये किस, अ, कितने तरह के हो सकते हैं, इनका टाइप क्या है, तो आप लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर इनको नहीं कैटेगराइज कर रहे हो। वो सारे फैक्टर्स जो हैं उनको जब हम on the basis of their nature differentiate करना चाहें तो हम दो भागों में कर सकते हैं कि भाई इनपुट जो हो सकते हैं वो दो तरह के हो सकते हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हुए प्रोडक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। तो जो सबसे पहला इनपुट का नेचर है या जो टाइप ऑफ इनपुट है वो हो सकते हैं इजीली अवेलेबल इनपुट्स। देखिए, या तो आप प्रोडक्शन कर रहे हो और अपने प्रोडक्शन के प्रोसेस में आप ऐसे फैक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे इनपुट्स का इस्तेमाल करते हैं जो बड़ी आसानी से उपलब्ध हैं, बड़ी आसानी से हमें मिल जाते हैं और इनका इस्तेमाल करते हुए हम प्रोडक्शन को कंटिन्यू कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। तो उस केस में क्या होगा कि अगर हमारे प्रोडक्ट की जो कीमत है, जो प्राइसेस होंगे प्रोडक्ट के, अगर वो मार्केट में चेंज होते हैं, चेंज में मैं बता चुकी हूँ कि या तो इंक्रीज होगा या तो डिक्रीज होगा। मान के चलिए कि प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट बढ़ गया, तो हम क्या जानते हैं कि इसके रिस्पॉन्स में जो सप्लाई होगा प्रोडक्ट का वो भी बढ़ेगा, ये बात हमको पता है। तो अगर हम ईजिली अवेलेबल इनपुट का इस्तेमाल करते हैं, आसानी से उपलब्ध साधनों का इस्तेमाल करते हुए प्रोडक्शन करते हैं, तो उस केस में अगर प्राइस बढ़ा है तो इसके रिस्पॉन्ड में हमको सप्लाई बढ़ाना है। सप्लाई मेरा कब बढ़ेगा? जब हम प्रोडक्शन बढ़ाएँगे। प्रोडक्शन को अगर हम बढ़ाएँगे, ज़्यादा सामान बनाएँगे, तभी तो हम सप्लाई भी बढ़ाएँगे। प्रोडक्शन मेरा कब बढ़ेगा? प्रोडक्शन माने आउटपुट, आउटपुट का जो उत्पादन है उसको हमको बढ़ाना है। तो आउटपुट हमारा कब बढ़ेगा? जब हम इनपुट को बढ़ाएँगे।
और इनपुट अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं जो हमें बड़ी आसानी से मिल जाता है, इनपुट को प्राप्त करने में किसी तरह की कोई समस्या ही नहीं है, क्योंकि ये हमें आसानी से उपलब्ध हैं, हमें इजीली अवेलेबल हैं, हमारे इंडस्ट्री के आसपास मिलते हैं हमें, तो बहुत वेट नहीं करना पड़ेगा आपको इनपुट को रिसीव करने में, आपको इनपुट को प्राप्त करने में। तो प्राइस के चेंज होने पर आप इनपुट को जल्दी से चेंज कर दोगे, जिससे आउटपुट का जो प्रोडक्शन है वो भी चेंज हो जाएगा, और अगर आपने प्रोडक्शन बढ़ाया तो उसके केस में आपका सप्लाई बढ़ेगा in respond to increase in own price of the product. So we can say कि in case of easily available inputs जो हमारे प्रोडक्ट का सप्लाई होगा वो कैसा होगा, इलास्टिक होगा। जो सप्लाई होगा वो इलास्टिक होगा। इलास्टिक मतलब कि प्राइस में चेंज होते ही जो प्रोडक्ट की क्वांटिटी सप्लाइड है वो भी हमारी चेंज हो जाएगी, बढ़ जाएगी, बढ़ना, बढ़नी हो तो बढ़ जाएगी, घटानी हो तो घट भी जाएगी। तो इस तरह से प्राइस के चेंज होने पर सप्लाई हमारा बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो सकता है, रिस्पॉन्सिव हो सकता है। और इस तरह से हम कहेंगे कि सप्लाई ऑफ अ कमोडिटी जो है वो इलास्टिक होगी अगर हम ईजिली अवेलेबल इनपुट्स का इस्तेमाल करते हुए प्रोडक्शन करते हैं तो। ओके, वहीं पे दूसरी तरफ ऑन the other hand एक तो इनपुट हो गया जो बड़ी आसानी से मिलता है, अगर वो है तो भाई सप्लाई इलास्टिक है। लेकिन अगर हम कोई ऐसा इनपुट का इस्तेमाल कर रहे हैं जो हमें आसानी से नहीं मिलता है, मतलब अगर हम स्कैर्सली अवेलेबल इनपुट्स का इस्तेमाल करते हैं, मतलब इनपुट जिसको हम यूज़ करके आउटपुट बना रहे हैं, अगर वो इनपुट बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। अब मुश्किल से मिलते हैं का क्या मतलब है? तो मुश्किल से मिलते हैं का मतलब है कि बहुत दूर से आते हैं। मान लीजिए कि आपको इनपुट जो है वो बहुत दूर से मंगाना पड़ता है, तब जा कर के आप प्रोडक्शन जो है वो कंप्लीट कर पाते हैं और, अ, अपने आउटपुट के प्रोडक्शन को आप चेंज कर पाते हैं। तो दूर से मंगाना पड़ता है, आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह लगाना पड़ रहा है। तो ये सारे काम करते हुए अगर आप इनपुट का, अ, इनपुट का इस्तेमाल करते हुए अगर आप आउटपुट बनाते हैं, तब देखिए क्या होगा कि अब हमारे इनपुट जो है वो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं हमें। इस केस में हमारे प्रोडक्ट की जो कीमत है, सपोज करें बाज़ार में वो बढ़ गई है, तो हम सब जानते हैं कि प्राइस बढ़ने पर सप्लाई जो है वो बढ़ता है, हम ये बात जानते हैं। लेकिन सप्लाई को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा, पहले प्रोडक्शन को बढ़ाना पड़ेगा, तब जाकर के हमारा सप्लाई बढ़ेगा। प्रोडक्शन बढ़ेगा मतलब किसका प्रोडक्शन, आउटपुट का प्रोडक्शन बढ़ेगा।
आउटपुट का प्रोडक्शन जो है वो मेरा डिपेंड करता है इनपुट्स पर। अब सवाल है कि क्या हम इनपुट को बड़ी आसानी से बढ़ा सकते हैं? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि जिस इनपुट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं, भाई ये इनपुट तो हमें बड़ी मुश्किल से मिल रहे हैं, तो क्योंकि हम इनपुट को आसानी से बढ़ा नहीं पाएँगे, जिसकी वजह से मेरा आउटपुट नहीं बढ़ पाएगा और आउटपुट का प्रोडक्शन नहीं बढ़ेगा, तो फिर हम सप्लाई को भी बढ़ा नहीं पाएँगे और हमारा जो सप्लाई है वो प्राइस के बढ़ने के बावजूद उतना रिस्पॉन्सिव नहीं हो पाएगा, उतना बढ़ नहीं पाएगा जितना उसको बढ़ना चाहिए। तो अगर ऐसा होगा कि प्राइस में चेंज होगा लेकिन क्वांटिटी सप्लाई में चेंज नहीं होगा, अगर हुआ भी तो बहुत कम, तो हम कहेंगे कि जो सप्लाई ऑफ अ प्रोडक्ट है वो हमारा इनइलास्टिक है, मतलब बिल्कुल भी चेंज नहीं होने वाला, या फिर अगर चेंज होगा भी तो बहुत थोड़ा, तो हम कहेंगे कि वो लेस इलास्टिक है। बात समझ में आ रही है? क्या हो जाएगा? तो अगर हम ईजिली अवेलेबल इनपुट्स को यूज़ करते हैं in the process of production, तो सप्लाई जो है वो हमारा इलास्टिक होगा। लेकिन अगर हम स्कैर्सली अवेलेबल इनपुट का इस्तेमाल करते हैं, वैसे इनपुट्स जो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, तो उस केस में हमारा जो सप्लाई है वो हो जाएगा लेस इलास्टिक या फिर इनइलास्टिक। और इस तरह से इनपुट जिसको यूज़ करके आउटपुट बनाया जा रहा है उसके नेचर जो है वो प्रभावित करेंगे किसी भी प्रोडक्ट की या उस प्रोडक्ट के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। आसानी से उपलब्ध साधन है तो इलास्टिसिटी में की बात करें तो सप्लाई इलास्टिक होगा, लेकिन वहीं पर अगर साधन जो है वो आसानी से उपलब्ध नहीं है तो फिर जो सप्लाई है वो इनइलास्टिक होगा। ये हो गया हमारा पहला फैक्टर। अब हम बात करते हैं हमारे दूसरे फैक्टर के बारे में कि ये कैसे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करेगा। तो दूसरे फैक्टर के तौर पर हम बात करेंगे नेचर ऑफ द कमोडिटी। अभी हमने बात किया था nature of the input, second point है नेचर ऑफ द आउटपुट। देखिए आउटपुट का जो नेचर है वो भी अफेक्ट करता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। अब सवाल है कैसे, तो चलिए देखें कि हमारे आउटपुट कितने नेचर के हो सकते हैं।
तो हम बात कर रहे हैं nature of the product. Nature of the product जो है, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज हम यूज़ करते हैं, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज हम अपने डेली बेसिस पे यूज़ कर रहे हैं, उन सारे वस्तुओं को अगर हम नेचर के बेसिस पर डिवाइड करना चाहें तो हम उनको आसानी से दो भागों में बांट सकते हैं। Nature of the product. So किसी भी वस्तु को अगर हम उसके नेचर के बेसिस पे बांट रहे हैं तो जैसा कि मैंने कहा हम दो भागों में बांट सकते हैं, जिसमें से पहला जो होगा नेचर, वो होगा आपका वैसे गुड्स जिनको आप बड़े कम समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। पेरिशेबल गुड्स कहते हैं हम इनको। वैसे प्रोडक्ट जिनको आप बहुत लंबे समय तक स्टोर करके नहीं रख सकते, मतलब पेरिशेबल गुड्स के तौर पे हम वैसी वस्तुओं की बात करते हैं जिनका जो शेल्फ लाइफ है, जिनको रखने का जो समय है, शेल्फ लाइफ, वो सीमित होता है, लिमिटेड है। बहुत अनलिमिटेड समय तक हम इनको स्टोर करके या स्टॉक करके रखे हुए हैं, ऐसी बात नहीं है। आप एक लिमिटेड समय तक रख सकते हो, दो महीने, छः महीने या फिर दस दिन, पंद्रह दिन। तो ये हो गया आपके पेरिशेबल गुड्स, जल्दी ख़राब होने वाली वस्तुएँ। और दूसरे कैटेगरी में वैसे गुड्स को हम रखते हैं जिनको हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं, जैसे कि ड्यूरेबल गुड्स। तो भाई ड्यूरेबल गुड्स का मतलब तो वैसे गुड्स जिनको लंबे समय तक हम स्टोर करके रख पा रहे हैं, जिनका जो शेल्फ लाइफ होता है, जिनको स्टोर करके रखने का जो समय होता है वो अनलिमिटेड होता है। पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, हम इतने लंबे लंबे समय तक अगर इनको स्टोर करके रख पा रहे हैं तो ये हमारा कहलाएगा ड्यूरेबल गुड्स। अब देखिए, वस्तुएँ जितनी भी हैं उनको हमने इजीली दो भागों में बांट दिया on the basis of their nature. So अब ये अलग-अलग नेचर की वस्तुएँ, अलग-अलग प्रकृति की जो वस्तुएँ हैं, ये किस प्रकार प्रोडक्ट की इलास्टिसिटी को अफेक्ट करती है, ये बात ज़रा ध्यान दें। तो अगर हम पेरिशेबल गुड्स के केस में बात करें तो ये वस्तुएँ ऐसी हैं जिनको हम लंबे समय तक स्टोर करके नहीं रख सकते। अब मान लीजिए कि price of the product market में घट गया, चेंज का मतलब तो बढ़ना घटना दोनों, मान लीजिए घट गया है, तो प्राइस के घटने पर हम सब जानते हैं कि जो सप्लाई है प्रोडक्ट का वो भी क्या होना चाहिए, तो भाई घटना चाहिए। तो प्राइस के कम होने पर सप्लाई कम होना चाहिए और प्रोड्यूसर मोस्ट ऑफ केसेस में ऐसा करते भी हैं। लेकिन अगर पेरिशेबल गुड्स हैं इनको हम बहुत लंबे समय तक स्टोर करके नहीं रख सकते। तो अगर ऐसी वस्तुएँ हैं और इनकी कीमत बाज़ार में घटी है तो इनका इनका अगर हम सप्लाई घटा दें तो फिर इस तरह के गुड्स जो हैं वो बड़ी जल्दी ख़राब हो जाते हैं। हमें नहीं पता है कि कब दोबारा से प्राइस बढ़ेगा। एज अ प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर का बिहेवियर ये है कि प्राइस के कम होने पर वो सप्लाई को कम कर देते हैं, ताकि वो इस उम्मीद में कम कर देते हैं सप्लाई को कि फ्यूचर में जब प्राइसेस बढ़ेंगे वापस से तो हम फिर से उसको सप्लाई कर देंगे। लेकिन ये एग्जैक्ट नहीं है कि कब बढ़ेंगे। और पेरिशेबल गुड्स का तो टाइम जो है वो लिमिटेड है रखने का। तो अगर ऐसी वस्तुओं को रख भी दिया जाए स्टोर करके तो इनका वैल्यू बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। फिर उस केस में जो थोड़े पैसे अभी मिल रहे हैं लोअर प्राइस पर, अगर आपने इसको रखा तो इसकी जो क्वालिटी है वो इतनी बिगड़ जाएगी कि फिर वो फेंकने के काम आएगा, फिर आपको वो आपको बेच के पैसे तो नहीं कमा पाओगे। तो इस केस में जो इसका सप्लाई है वो हमारा चेंज नहीं होगा, या फिर अगर चेंज हुआ भी तो बहुत कम माइनर सा चेंज हो सकता है। In fact most of cases में पेरिशेबल गुड्स में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता है और इसीलिए पेरिशेबल गुड्स के केस में जो सप्लाई होता है प्रोडक्ट का वो इनइलास्टिक रहता है। प्राइस में चेंज होने पर भी उसके सप्लाई में आपको किसी भी तरह का चेंज देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपके मन में अगर सवाल आए कि हमने प्राइस को घटा दिया है, अगर बढ़ाकर देखें तो क्या होगा? तो अगर हम प्राइस को, मान लीजिए मार्केट में प्राइस बढ़ता है तो प्राइस के बढ़ने पर सप्लाई को बढ़ाना है, बट पेरिशेबल गुड्स के केस में आप सप्लाई को इमीडिएटली बढ़ा भी नहीं सकते हैं। अच्छा, पेरिशेबल गुड्स का एग्जाम्पल क्या-क्या हो सकता है? तो जैसे कि हो जाते हैं आपके fruits, vegetables, milk, milk products जितने भी हैं, स्वीट्स, मिठाइयाँ, उसके अलावा आपके चिकन, मटन, एग्स, तो इस तरह के गुड्स पेरिशेबल गुड्स के कैटेगरी में आते हैं। और ऐसे गुड्स को हम अनलिमिटेड समय तक स्टोर करके नहीं रख सकते, तो इस तरह के गुड्स के केस में जो सप्लाई होगा वो इन इलास्टिक होगा। वहीं पर हम अगर बात करें अपने दूसरे टाइप ऑफ प्रोडक्ट की, जो कि है ड्यूरेबल गुड्स, जिनको रखने का समय काफ़ी लंबा होता है, हम लंबे समय तक इनको रख सकते हैं। तो अगर ऐसे गुड्स के केस में प्राइस में चेंज होता है तो इसके रिस्पॉन्ड में सप्लाई भी चेंज हो सकता है। भाई कैसे? तो अगर price of the product market में बढ़ा तो ड्यूरेबल गुड्स हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन करके सप्लाई को बढ़ा दिया जा सकता है। या फिर ऑन the other hand अगर पेरिशेबल गुड्स के सॉरी ड्यूरेबल गुड्स के केस में प्राइसेस घट गए तो प्रोड्यूसर क्या करेंगे, इसके सप्लाई को भी कम कर देंगे, क्योंकि प्रोड्यूसर को पता है कि प्राइसेस तो कभी ना कभी बढ़ेंगे ही, तो अगर वो अभी सप्लाई घटा देते हैं तो वो अपने प्रॉफिट को अभी कम होने से रोकते हैं और फ्यूचर में जब प्राइस बढ़ेगा तो वो फिर से वैसे गुड्स के सप्लाई को बढ़ाकर अपने प्रॉफिट को बढ़ा पाएँगे, और इसीलिए वो इस तरह के गुड्स के सप्लाई को कम भी कर देते हैं। कम करने के पीछे का कारण है कि इनको रखने का समय अनलिमिटेड है, ख़राब होने का कोई टेंशन नहीं है कि भाई ख़राब हो जाएँगे। किस तरह के प्रोडक्ट आ जाएँगे ड्यूरेबल गुड्स में, तो जैसे कि क्लोथिंग आइटम्स जितने भी हो गए, क्लोथिंग मटेरियल्स जितने भी हो गए, शूज़ हो गया आपका, फुटवेयर्स जितने भी हो गए आपके, स्टेशनरी प्रोडक्ट्स हो गए, तो इस तरह के प्रोडक्ट जो हैं इनको हम लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं और प्राइसेस के फ्लक्चुएट होने पर इसके सप्लाई को भी फ्लक्चुएट किया जा सकता है। और इसलिए ड्यूरेबल गुड्स के केस में जो प्रोडक्ट के सप्लाई होंगे, जो सप्लाई ऑफ the product होगा, वो हमारा क्या होगा, इलास्टिक होगा। मतलब प्राइस के चेंज होने पर सप्लाई इमीडिएट चेंज करेगा और इसलिए इसे हम कहेंगे कि सप्लाई हमारा इलास्टिक होगा। तो इस तरह से नेचर ऑफ द प्रोडक्ट जो है वो अफेक्ट करता है किसी भी कमोडिटी के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। ठीक है, कि अगर पेरिशेबल गुड्स हैं तो भाई सप्लाई इनइलास्टिक, और अगर ड्यूरेबल गुड्स हैं तो सप्लाई इलास्टिक। अच्छा, पेरिशेबल है तो इनइलास्टिक और ड्यूरेबल है तो इलास्टिक। अब हम बात करेंगे हमारे अगले फैक्टर के बारे में कि ये क्या है और किस तरह से ये इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को अफेक्ट करता है। तो अगला फैक्टर है हमारा टाइम पीरियड या टाइम फैक्टर। तो हम लोगों ने थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन में टाइम पीरियड ऑलरेडी पढ़ा है। टाइम पीरियड की हम बात करें तो दो तरह का टाइम पीरियड हमको देखने को मिलता है और दो तरह के टाइम पीरियड कौन-कौन से, तो एक है हमारा शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम और दूसरा है लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। अब अलग-अलग टाइम पीरियड हमारे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को कैसे अफेक्ट करेंगे हम ये देखें। तो जब हम टाइम पीरियड की बात करते हैं तो हमारे पास दो तरह का टाइम पीरियड है। एक है शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम और दूसरा है long period of time. Short period and long period के अपने डेफिनेशंस हैं। शॉर्ट पीरियड हम उस टाइम पीरियड को कहते हैं जहाँ पे किसी भी फर्म के पास कुछ फैक्टर्स या जितने भी इनपुट्स होते हैं किसी भी फर्म के, वो सारे के सारे इनपुट्स दो भागों में बटे हुए होते हैं। कुछ फैक्टर्स फिक्स्ड होते हैं जिनको आप शॉर्ट टाइम पीरियड में चेंज नहीं कर सकते, और कुछ ही फैक्टर्स होते हैं जो कि वेरिएबल होते हैं, मतलब जिनको हम चेंज कर पाते हैं। वहीं पे दूसरी तरफ अगर हम लॉन्ग रन की बात करते हैं तो लॉन्ग रन एक ऐसा टाइम पीरियड है जहाँ पे सारे के सारे इनपुट्स जो होते हैं वो वेरिएबल होते हैं। अब देखें, दो टाइम पीरियड है और दोनों टाइम पीरियड में कंडीशंस अलग-अलग हैं। अब डिफरेंट कंडीशंस के अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट की सप्लाई इलास्टिक कब होगी और इनइलास्टिक कब होगी। तो अगर हम शुरुआत करते हैं शॉर्ट टाइम पीरियड से, शॉर्ट टाइम पीरियड में किसी भी प्रोडक्ट की कीमत बदली, उसके रिस्पॉन्स में उसका सप्लाई चेंज होगा। अब यहाँ पे चेंज में आप इंक्रीज और डिक्रीज कुछ भी मान लो, मान लीजिए कि प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट बढ़ा, तो प्राइस बढ़ा तो इसके रिस्पॉन्स में जो सप्लाई है उसको भी बढ़ाना है। तो जो सप्लाई है प्रोडक्ट का वो कब बढ़ेगा? सप्लाई तो डिपेंड कर रहा है भाई प्रोडक्शन पर। अगर ज़्यादा आउटपुट का प्रोडक्शन होगा तभी जा कर के जो सप्लाई है वो बढ़ेगा। तो सप्लाई बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा? प्रोडक्शन जो होगा वो बढ़ाना होगा। प्रोडक्शन यानी कि आउटपुट का प्रोडक्शन जो कि डिपेंड करता है किस पर? इनपुट्स पर। अगर हम इनपुट्स को बढ़ाएंगे तो हमारा आउटपुट का प्रोडक्शन बढ़ेगा, जिससे सप्लाई बढ़ जाएगा। अब देखें, हम हैं शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। शॉर्ट पीरियड में जो इनपुट्स हैं जिसका इस्तेमाल करके हम आउटपुट बना रहे हैं वो हमारे दो भागों में बटे हुए हैं, कुछ फिक्स्ड हैं कुछ वेरिएबल हैं। तो भाई हम कुछ ही फैक्टर को बस चेंज कर सकते हैं, कुछ को तो चेंज ही नहीं कर सकते जो फिक्स्ड है। तो अगर प्राइस में इंक्रीमेंट हुआ है और सप्लाई को बढ़ाना है तो उसके लिए प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए इनपुट बढ़ाना होगा, और कुछ इनपुट हमारे फिक्स्ड हैं तो हम बहुत ज़्यादा इनपुट को चेंज नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से प्रोडक्शन हमारा उतना नहीं बढ़ पाएगा जितना बढ़ना चाहिए, और सप्लाई को भी हम बहुत ज़्यादा हद तक चेंज नहीं कर पाएंगे। और इसी केस लिए, इसी वजह से शॉर्ट टाइम पीरियड में due to fixity of some factors of production जो प्रोडक्ट का सप्लाई होगा वो इन इलास्टिक होगा। मतलब अगर चेंज होगा भी तो बहुत थोड़ा या फिर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। क्यों नहीं? क्योंकि शॉर्ट टाइम पीरियड में आपके पास बस कुछ ही फैक्टर्स हैं जिनको आप चेंज कर सकते हो, सारे फैक्टर्स को आप चेंज नहीं कर सकते। So due to the limitation और due to the fixity of some factors, हम सारे फैक्टर्स को चेंज जब नहीं कर पाएँगे तो हम प्रोडक्शन को एक लिमिट तक ही बदल पाएँगे या फिर इन सम केसेस हम उसको बिल्कुल नहीं बदल पाएँगे। तो अगर हम थोड़ा बदल लेते हैं तो that is called less elastic, और अगर आप बिल्कुल नहीं बदल पाते हो तो उसको हम कहेंगे इनइलास्टिक। और ये आपको देखने को मिलता है शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में। क्यों? तो उसको मैंने यहाँ पे अभी एक्सप्लेन किया। वहीं पे अगर हम लॉन्ग रन में हैं तो लॉन्ग रन में हमारे सारे फैक्टर्स जो हैं वो भाई वेरिएबल हैं। अब प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट बढ़ा मार्केट में, रिस्पॉन्ड में हमें जो सप्लाई है उसको क्या करना है, बढ़ाना है। सप्लाई कब बढ़ेगा? जब हम प्रोडक्शन को बढ़ाएँगे। प्रोडक्शन किस पे डिपेंड करता है? तो इनपुट्स पर। इनपुट को हम चेंज करते हैं, इनपुट को अगर हम बढ़ाएँगे तो हमारा आउटपुट का प्रोडक्शन बढ़ेगा। और क्या हम लॉन्ग रन में हमारे सारे इनपुट को बढ़ा सकते हैं? तो जी हाँ, क्योंकि लॉन्ग रन में हमारे सारे फैक्टर्स तो वेरिएबल हैं, तो हम सबको चेंज कर सकते हैं और हम ऐसा करके प्रोडक्शन को बढ़ा देंगे, जिससे जो सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट है वो हमारा क्या होगा, बढ़ जाएगा। और इस तरह से लॉन्ग रन में चूँकि हम प्राइस को चेंज कर पा-, प्राइस के चेंज होने पर सप्लाई को चेंज कर पाएँगे, तो जो सप्लाई होगा हमारा वो क्या होगा, तो वो इलास्टिक कहलाएगा। इसलिए लॉन्ग रन में जो सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट होता है वो इलास्टिक होता है, क्योंकि हम अपने सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को चेंज कर पाते हैं और चेंज करते हुए हम प्रोडक्शन को चेंज कर देते हैं, या तो बढ़ाने की बात करें या तो घटाने की बात करें। और इस तरह से टाइम फैक्टर जो है वो अफेक्ट करता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को, कि अगर शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम है तो इलास्टिसिटी की बात करें तो सप्लाई जो है वो इनइलास्टिक या लेस इलास्टिक है, और अगर लॉन्ग पीरियड की बात करें तो सप्लाई जो होगा वो हमारा इलास्टिक होगा। हाँ, हम देख लेते हैं हमारे अगले फैक्टर को। अगला फैक्टर है हमारा risk taking by the entrepreneur. हम बात करते हैं कि जो एंटरप्रेन्योर हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, वो रिस्क लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं, ये बात अफेक्ट करती है कि प्रोडक्ट की इलास्टिसिटी क्या होगी। तो यहाँ पे हम रिस्क फैक्टर की बात करेंगे। अब रिस्क फैक्टर को अगर हम देखें तो देखो दो केसेस बनते हैं। एक तो केस हो सकता है कि producer is willing to take risk, producer रिस्क लेना चाहेंगे। और एक केस बनता है कि producer is not willing to take risk, कि प्रोड्यूसर रिस्क नहीं लेना चाहेंगे। इन दोनों ही केसेस में जो इलास्टिसिटी है वो प्रभावित होती है। वस्तु की मात्रा बाजार में कितनी बदलेगी, किस दर से बदलेगी, ये निर्भर करती है कि प्रोड्यूसर रिस्क लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं। भाई कैसे निर्भर करेगी, तो देखिए, अब मान लें कि अगर मार्केट में price of the product increase हुआ है, मान लीजिए कि प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट बढ़ा, तो उसके रिस्पॉन्ड में जो सप्लाई है उसको बढ़ाना है। सप्लाई हमारा कब बढ़ेगा? जब हम प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे। प्रोडक्शन हमारा किस पे निर्भर करता है, कब प्रोडक्शन बढ़ेगा? तो प्रोडक्शन बढ़ेगा जब प्रोड्यूसर इन्वेस्टमेंट को बढ़ा देंगे। लाइक इनपुट की बात हम कर रहे थे, तो इनपुट फ्री में तो नहीं आएंगे, इनपुट पे पैसे लगते हैं, तो वो जो पैसा लगाया जाएगा that is called investment. तो जब प्रोड्यूसर इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे या इन्वेस्टमेंट करेंगे तब क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ जाएगा in case of increase in price of the product. So if the entrepreneur और the producer is willing to take risk, risk लेना चाहेंगे तो वो क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट को बढ़ा देंगे, जिससे प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, सप्लाई बढ़ जाएगा in case of increase in price of the product. तो अगर एंटरप्रेन्योर रिस्क लेने को तैयार होते हैं तो उस केस में प्रोडक्ट का जो सप्लाई होता है वो इलास्टिक होता है, सप्लाई इलास्टिक होगा। वहीं पे हम बात करते हैं अपने दूसरे तरफ कि अगर कोई ऐसा एंटरप्रेन्योर है भाई जो रिस्क लेना ही नहीं चाहता, not willing to take risk, उस केस में मान लीजिए प्राइस बढ़ा मार्केट में, तो प्राइस के बढ़ने पर सप्लाई को बढ़ाना है। सप्लाई कब बढ़ता? जब हम प्रोडक्शन बढ़ाते। प्रोडक्शन कब बढ़ेगा? जब हम इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे। और अगर entrepreneur is not willing to take risk, risk लेना ही नहीं चाहते, तो उस केस में वो इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना तो दूर, वो इन्वेस्टमेंट को बढ़ा नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है, जितना कर रहे हैं उतना ही करते रहेंगे। इन्वेस्टमेंट के नहीं बढ़ने से प्रोडक्शन नहीं इंक्रीज होगा, और प्रोडक्शन नहीं बढ़ेगा तो सप्लाई भी नहीं बढ़ेगा in respond to चेंज और increase in price of the product. So अगर एंटरप्रेन्योर रिस्क लेने को तैयार नहीं होते तो जो सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट होता है वो भी चेंज नहीं होगा in case of change in own price of the product and the supply of the commodity will be inelastic. वो भाई इनइलास्टिक होगा, उसमें किसी भी तरह का कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। और इस तरह से एंटरप्रेन्योर के द्वारा रिस्क लेने की इच्छा भी प्रभावित करती है वस्तु के इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को, कि भाई इलास्टिक होगा कि इनइलास्टिक होगा, that depends upon कि entrepreneur is willing to take risk और not. Similarly जब हम अपने अगले फैक्टर की बात करते हैं तो हमारा अगला फैक्टर है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। उत्पादन का जो खर्च है, किस खर्च पर प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करते हैं, ये भी अफेक्ट करता है कि प्रोडक्ट की जो सप्लाई है वो इलास्टिक होगी या इनइलास्टिक होगी, और किस तरह से ये अफेक्ट करेगा इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। तो चलें इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन प्रभावित करता है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को कुछ इस प्रकार कि अगर आप कोई भी ऐसे गुड्स को बनाते हैं, मान लें कि दो तरह के गुड्स आप प्रोड्यूस कर रहे हैं जिसको बनाने में जो खर्च है, एक तरह की वस्तु है जिसको बनाने का खर्च बहुत हाई है, बहुत हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का इस्तेमाल किया जा रहा है, और एक तरह के गुड्स आप बना रहे हो जिसको बनाने का खर्च कम है, लो कॉस्ट है। तो अगर आप हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वाले गुड्स को बनाते हैं तो उस केस में क्या होता है कि प्राइस में चेंज होने से सप्लाई को चेंज करना है, और सप्लाई को चेंज करने के लिए हमें इन्वेस्टमेंट यानी कि प्रोडक्शन, प्रोडक्शन चेंज करना होगा, और प्रोडक्शन चेंज करने के लिए इन्वेस्टमेंट चेंज करना होगा। तो जो इन्वेस्टमेंट है वो हमें बहुत हैवी अमाउंट में करना होगा, बहुत हैवी अमाउंट में आपको इन्वेस्टमेंट को चेंज करना होगा, क्योंकि आपका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो बड़ा हाई है। तो बहुत कम समय में बहुत जल्दी हम बहुत ज़्यादा हैवी अमाउंट में इन्वेस्टमेंट को चेंज नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारा सप्लाई चेंज नहीं होता है due to change in own price of the product. तो हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में जो सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट होता है वो इनइलास्टिक होता है, क्योंकि सप्लाई को चेंज करने के लिए हमें बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हम एट अ टाइम नहीं कर पाते, कोई भी एंटरप्रेन्योर नहीं कर पाते, और इस वजह से सप्लाई जो है वो इनइलास्टिक होता है। इन सर्टेन केसेस अगर थोड़ा एंटरप्रेन्योर कुछ ज़्यादा ही पैसे वाले हैं तो उनके पास तो वो अपने सप्लाई को थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे, जिस केस में सप्लाई आपका चेंज तो होगा लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा, जिसकी वजह से supply will be less elastic. तो सप्लाई लेस इलास्टिक हो सकता है। वहीं पे दूसरी तरफ अगर आप कोई ऐसे प्रोडक्ट का प्रोडक्शन कर रहे हो जिसको बनाने का खर्चा बहुत कम है, तो प्राइस के चेंज होने पर आप सप्लाई को भी चेंज करोगे। सप्लाई आपका चेंज तब होगा जब आप इन्वेस्टमेंट को चेंज करेंगे। इन्वेस्टमेंट अगर आपको बहुत ही, अ, लो अमाउंट में करना है, बहुत ही नॉर्मल अमाउंट का इन्वेस्टमेंट आपको बढ़ाना है, तो आप ये काम आसानी से कर पाएंगे। और जब आप इन्वेस्टमेंट को आसानी से बदल पाएंगे तो उस केस में सप्लाई जो है वो बदल जाएगा, और सप्लाई के बदलने से लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में जो सप्लाई ऑफ द प्रोडक्ट होगा वो इलास्टिक होगा। आप इसको समझ सकते हो एग्जाम्पल के तौर पे, लो कॉस्ट हाई कॉस्ट। तो देखिए लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के एग्जाम्पल में तुम ले लो ना, पेन ले लो, तुम कॉपीज ले लो, छोटे-छोटे जो प्रोडक्ट्स हैं जिनको बनाने का खर्च कम आता है, तो वैसे प्रोडक्ट्स के केस में प्राइस में चेंज होती ही, होते ही सप्लाई को चेंज किया जा सकता है। वहीं पर अगर हम हैवी प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं जिसको बनाने का खर्च काफ़ी ज़्यादा आता है, जैसे कि हम कार की बात कर लें, हम, अ, कोई ज्वेलरी की बात कर लें, तो इस तरह के जो प्रोडक्ट हैं इनका कॉस्टिंग काफ़ी ज़्यादा है। फर्नीचर की बात कर लें, हम बड़े-बड़े फर्नीचर की बात करें तो कॉस्ट ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा कि प्राइस में चेंज होने से भी सप्लाई बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी चेंज नहीं होगा, तो सप्लाई जो होगा वो इनइलास्टिक होगा। अगला जो पॉइंट है हमारा, अगला फैक्टर है state of technology. State of technology affect करती है इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई को। अगर हम तकनीक, तकनीकी अवस्था की बात करें तो दो तरह का हो सकता है। एक तो कि अगर आप मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल करते हो, मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल अगर आप करते हैं जो कि सिंपल भी है, और मॉडर्न टेक्निक जो होती है वो लेस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में आपको जो प्रोडक्शन है वो ज़्यादा करके देती है, तो उस केस में प्रोडक्शन का जो खर्च है वो कम पड़ता है और प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा होता है। तो अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट बनाते हो जिसको बनाने का खर्चा कम आता है, तो फिर उस केस में आप, चूँकि खर्चा कम क्यों आ रहा है, क्योंकि आप मॉडर्न टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हो, तो फिर उस केस में आप अपने सप्लाई को इमीडिएटली चेंज कर सकते हो in response to change in price of the product. Supply change हो गया क्योंकि प्रोडक्शन चेंज हम कर पाते हैं, क्योंकि हमारा कॉस्ट कम है, because we are using modern technology, तो फिर जो सप्लाई है वो हमारा इलास्टिक होता है।
In case of modern technique. वहीं पे दूसरी तरफ अगर आप कोई ऐसे प्रोडक्ट का प्रोडक्शन कर रहे हो जिसमें आपने आउटडेटेड टेक्निक का इस्तेमाल किया हुआ है, आप आउटडेटेड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी का अगर आप इस्तेमाल करते हुए प्रोडक्शन कर रहे हैं जो कि अपने आप में कॉम्प्लेक्स है और कॉस्ट को घटाती नहीं है बल्कि प्रोडक्शन के कॉस्ट को बढ़ा देती है, तो हाई कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के केस में हमारा प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होता बल्कि कम होता है। तो अगर हम कोई ऐसा सामान बना रहे हैं जिसको बनाने में जो टेक्निक है, जो तकनीक है, उसकी जो अवस्था है वो हमारी पुरानी है, बहुत खर्चीली है, तो फिर उस केस में प्रोडक्शन कम होगा और प्रोडक्शन के कम होने से जो सप्लाई है, प्राइस मान लीजिए कि चेंज हुआ, बट इसके रिस्पॉन्ड में हम सप्लाई को इमीडिएट चेंज नहीं कर पाएँगे क्योंकि भाई प्रोडक्शन कम कर पाते हैं क्योंकि खर्चा ज़्यादा है, क्योंकि हम पुरानी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। तो सप्लाई जो होगा इस केस में वो इनइलास्टिक होगा। अगर आप चेंज कर भी पाओ तो काफ़ी हद तक आप नहीं कर पाओगे, तो थोड़ा बहुत चेंज को हम कहेंगे लेस इलास्टिक। जैसे मैन मेड गुड्स हैं, इसके भी एग्जाम्पल के तौर पे आप बातें समझ सकते हो। जैसे आप, अ, कोई, अ, एग्जाम्पल ले लो जिसमें आप मशीनों का इस्तेमाल करते हुए आउटपुट बना रहे हो और एक में आप लेबर का इस्तेमाल करके आउटपुट बना रहे हो। मशीनों का जहाँ इस्तेमाल करेंगे वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी और लेबरर्स का जहाँ इस्तेमाल करेंगे वो आउटडेटेड टेक्नोलॉजी। तो मशीनों का प्रयोग करते हुए हम कम समय में और ज़्यादा मात्रा में और जल्दी प्रोडक्ट की क्वांटिटी को चेंज कर पाएँगे, जिससे हमारा जो सप्लाई है वो इलास्टिक होगा। वहीं पे लोगों के द्वारा बनाया जाने वाला सामान हम बहुत जल्दी उसके सप्लाई को चेंज नहीं कर पाएँगे और सप्लाई हमारा इनइलास्टिक होगा। और अब बारी है हमारे आखिरी फैक्टर की, जो कि है नेचुरल कॉन्स्टेंट्स। नेचुरल कॉन्स्टेंट्स की हम बात कर रहे हैं, मतलब देखिए हम बात कर रहे हैं वैसे फैक्टर्स के बारे में जो कि जिनका प्रोडक्शन नेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। The factors जिनका जो, सॉरी the factors नहीं, वो कमोडिटीज, वो प्रोडक्ट जिनका प्रोडक्शन डिपेंड करता है ऑन the natural factors. जैसे कि तुम एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की बात अगर हम सब करें तो जितने भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हैं, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, वुड, लकड़ी, रबर, लाह वगैरह जो है, इस तरह के जो फैक्टर्स हैं ये नेचर पे डिपेंड करते हैं। और नेचुरल फैक्टर्स में हम बात कर रहे हैं कौन-कौन, तो जैसे सनलाइट है, विंड है, मौसम बेसिकली आपकी हो गई, वेदर कंडीशंस हो गए, तो ये सारे फैक्टर्स पर ह्यूमन का कंट्रोल नहीं होता। तो अगर हम कोई ऐसे प्रोडक्ट की बात करते हैं जिसमें, अ, जिसके प्रोडक्शन के लिए नेचुरल फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं या उस पर निर्भर करते हैं, तो अगर हम इस तरह के प्रोडक्ट के प्राइसेस को मार्केट में देखें चेंज होता हुआ, मान लीजिए कि हम, अ, फर्नीचर के कीमत की बात करें, वो मार्केट में इंक्रीज़ हो गया है और ये फर्नीचर जो है ये टीक वुड से बनता है, तो उसके सप्लाई को बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा? इमीडिएटली टीक वुड का प्रोडक्शन करना पड़ेगा और प्रोडक्शन के बढ़ने पर ही सप्लाई बढ़ पाएगा। तो क्या टीक वुड का प्रोडक्शन बहुत कम समय में हम कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग? नहीं कर सकते। इस तरह के गुड्स का प्रोडक्शन हम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये आपके नेचुरल फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। ये अपना ही टाइम लेके प्रोडक्शन करते हैं, मतलब इनको प्रोड्यूस होने में अपना टाइम लगता है और बहुत लंबे समय में एक पेड़ तैयार होता है तब उसकी लकड़ी की कटाई करके फर्नीचर जो है वो बनाया जाता है। तो इस तरह के केसेस में अगर प्राइसेस फ्लक्चुएट हो भी गए हैं तब भी हम उसके सप्लाई को चेंज नहीं करते हैं या नहीं कर पाते हैं। और नेचुरल फैक्टर्स के केस में, नेचुरल कॉन्स्टेंट्स के केस में जो प्रोडक्ट का सप्लाई होता है वो इनइलास्टिक रहता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जितने भी नेचुरल फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं उस तरह के गुड्स के प्रोडक्शन में, तो वैसे गुड्स का सप्लाई हमारा इनइलास्टिक होगा, वो हम इलास्टिक नहीं देख सकते या नहीं कर सकते हैं। और इस तरह से ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि किसी भी प्रोडक्ट के इलास्टिसिटी को अफेक्ट करती है और इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है ये कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे अगले टॉपिक को शुरू करेंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे types of elasticity of supply. Thank you.